नमस्ते मैं हूँ देव द्रिश्टी कॉन प्रोडक्शन से और आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर आज हम बात करने वाले हैं वोकोडेक्स के बारे में हम यहां मिक्सिंग चनल में जाते हैं इसके और यहां पर हम ले लेते हैं एक वोकोडेक्स आप अलरी इसको यूज़ कर चुके होंगे आपको भी आवाज लेते हैं उसे एक नमबर में डालते हैं वोकोडेक्स पराते हैं यहां पर अगर आप राइट क्लिक करें तो बहुत सारे प्रीसेट्स आते हैं पिसे यूज़ करके देख चुके होंगे कि रॉबर्ट वाली आवाज हो गई कुछ पावर हो गई ओल्ड स्कूल हो गई इसमें कोई एक ओल्ड मैन जैसी भी होती है तो यह सब आप अल्रेडी ट्राइ कर ही चुके होंगे क्योंकि आपने देखा होगा यह पड़ा है वोकोटेक्स है चली देखते करते क्या है लेकिन इसे यूज़ करने का सही तरीका क्या है आज जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा वो कॉंसेप्ट है मॉडूलेटर और कैरियर का आईए देखते हैं किस तरह से इसे यहां से वापिस मैं replace कर देता हूँ मैं यह नहीं कर रहा हूँ कोई भी मैंने एक लिया उस पर double click किया किसी भी number में डाल दिया और वोकोटेक्स ले लिया नहीं उस तरीके से मैं नहीं करेंगे चलिए सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ मैं इसे थोड़ा तेज रखूँगा सुनते हैं यहाँ पर क्या है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ठीक है बहुत बढ़िया मैंने कह किया यहाँ पर मैंने क्लिक किया और मैं यहाँ पर कोई भी एक ले लेता हूँ लेट से मैंने FL की ले ली राइट लिक पियानो रोल फिर सुनते हैं 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ठीक है अब यहाँ पर मैंने यह प्ले कर दिया है अब मैं क्या करने वाला हूँ बहुत ही सिंपल तरीका राइट क्लिक रिप्लेस किया इसे और यहाँ पर हम जाते हैं इसको मैं ले लेता हूँ कोई भी एक सिंथ चलिए मैं हामर ले लेता हूँ इसकी कोई भी मैं पर्टिकलर साउंड नहीं लूँगा मैं इसे डिफॉल्ट कर देता हूँ चलिए मैंने इसे कर दिया है डिफॉल्ट ठीक है बहुत बढ़िया अब मैंने क्या किया जो मैंने इस सिंथेसाइजर लिया है और जो यह मेरी आवाज है जो vocal है vocal को डाला मैंने एक नमबर में और synthesizer को डाला मैंने दो नमबर में mixing channel में आए बस यहाँ पर जो एक step है वो हो सकता है आप miss कर दें और घर पे आप बोलें कि मैं कर तो step by step रहूं लेकिन वो चीज आ नहीं रही जो lecture में हमने देखा था ध्यान से देखिएगा कोई मुश्किल नहीं है बस कुछ step न मिस हो जाए एक नमबर में आवाज है दो नमबर में synth है एक नमबर को right click करके rename किया मैंने modulator यह modulator हो गया है दूसरा जो मेरा synth है वो मेरी आवाज को आवाज modulate होगी तो उसका नम हुआ modulator जो synth है जो उसकी modulation को carry करेगा वो हो गया carrier simple आसान था modulator carrier आवाज मेरा synth अब मैं तीसरे नमबर में गया जो खाली है जो किसी से connected भी नहीं है वहाँ पर मैंने क्या किया मैंने क्ले लिया vocodex ठीक है ये connected नहीं है कुछ भी नहीं है मैंने क्या किया पहले नमबर पे मैंने select किया लेकिन गया मैं तीसरे नमबर पे यहाँ ये तीर सा बना हुए आप देख रहे हैं अगर मैं इसको पर जाता हूँ तो hint panel बोल रहा है enable send from modulator to insert 3 hint panel में गराप पढ़े पहले वाला मैंने select किया है तीसरे वाले पे right click route to this track only फिर मैंने किया दूसरे वाला select carrier वाला लेकिन गया मैं फिर से तीसरे वाले में right click route to this track only सिरफ ये जो मैंने step किया है यहीं पर लोग गलती करते हैं उन्हें समझ नहीं आता कहां क्या करना है पहले वाले को भी मैंने third वाले से route to correct किया दूसरे वाले को भी किया अब क्या हुआ तीसरे वाले में मैं गया जहाँ पर मेरा vocodex था यहाँ पर एक option है उसने पूछा modulator कौन सा है और carrier कौन सा है मैंने का जी modulator one number में है ठीक है one है carrier वो दो number में है तो मैंने इसे दो कर दिया जाए इब scroll कर सकते हैं जाए पकड़ के भी कर सकते हैं ठीक है अब सुनते हैं क्या बना डबल क्लिक इसको select करते हैं control नीचे और octave नीचे आपने Daft Punk का गाना सुना होगा अगर नहीं सुना तो आप select कर सकते हैं search कर सकते हैं Daft Punk Kanye West उसका गाना stronger वो भी ऐसे use होता था आप मेरा गाना सुन सकते हैं प्यार बेकार मेरे अपने चैनल यूट्यूब पर उस पर भी कुछ इस तरह कही एफेक्ट हैं जो मैं vocodex वगरा से मैंने बनाए हैं अब मैं देखता हूँ इसमें और मैं क्या-क्या कर सकता हूँ ये तो वही melody है जो मैं गा रहा था उल्टा करके देखते हैं कहीं और लेके जाते हैं मैंने छोड़े-छोटे नोटी काये थे बढ़ हो सकता है शायद मैंने कहीं लंबे नोट गाये हूँ तो सुन लेते हैं सिंपल यहाँ पर मैं किया hip hop एक lily मैंने kick एक lily मैंने snare मैं basic आपको rhythm के उपर दिखा रहा हूँ कि क्या चीज़ बन सकती है बाकी आपकी creativity आप उसके पर कुछ भी कर सके प्यार बेकार गाना सुन लीजिए Kanye West का कोई और सुन लीजिए इस तरह के बहुत सारे गाने हैं जिसके अंदर आप इस तरह के effects सुनते हैं जो vocodex या vocoding से बने होते हैं ठीक अब मैंने यह सारा किया साफ इस पर गया double click और ले गया किसी और number में 21 चलिए 21 में ले जाके मैंने vocodex simple selector लिया जो आपने already life में try किया ही हुआ है कि कोई आवाज ली उसे किस number में डाला और vocodex में डाल दिया यहां पर वो preset ठीक यह preset का नाम क्या है मुझे यहां से number से याद है आप right click करके देख सकते हैं बीच में रॉबट वाली भी आई थी right click करके रॉबट वाली भी आती है अब मेरा midi board जो है वो मेरे साथ connected है तो मैं महां महां play करता जाओंगा यहां यहां वो notes दिखते रहेंगे कि मैं अपने midi पर क्या क्या play कर रहा हूँ और आप देखेगा कि आवाज के उपर क्या effect पढ़ता है देखे और मैं क्या कर रहा हूँ यहां click करके मैं EQ ले लेता हूँ right click high pass filter ताकि मेरी आवाज की bass चली जाए इसे मैं उपर ले लिया कि पहले वो उससे pass होगा फिर वो यह number wise होता है मैं आपको बाद में बताऊंगा आए देखते हैं आवाज पर क्या effect पढ़ता है आप देख रहे हैं वो कडेक्स साथ आप कितना कुछ खेल सकते हैं तो जादा confusing नहीं है modulator और carrier वाली चीज़ practice कीज़ेगा बहुत ही आसान है आप मुझे मेरे facebook पर follow कर सकते हैं instagram पर follow कर सकते हैं मेरे youtube page पे like कर सकते हैं यह teaser आ गया है तितली का मेरा सॉंग लोग धूंग पंजाबी पर आया है 15th April सब लोग date lock कर लिजिए उस दिन गाना release है share कीजिए like कीजिए comment कीजिए और गाने को sport कीजिए तो मिलते हैं अगले lecture में तब तक के लिए देफ रॉम द्रिश्टिकोन प्रोडक्शन्स signing out नमस्ते